Nitish Kumar ने अपना मैसेज इंडिया गठबंधन के लिए पहुंचा दिया है।
जेपी नड्डा सारा बात लीक कर रहे हैं, आपको ये खबर मैं अंदर की दे रहा हूं। नितिन गडकरी को एक एक चीज का इंफॉर्मेशन जेपी नड्डा दे रहे हैं।
इंडिया गठबंधन की तरफ से जो है वो Nitish Kumar के लिए क्या ऑफर है?
कुछ भी ऑफर है, जो भी जो जो चाहेंगे Nitish Kumar, जो चाहेंगे।
हाँ, Nitish Kumar अब एनडीए के मीटिंग में जा रहे हैं।
वो टेम्परेचर नापने के लिए जा रहे हैं।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। 2024 चुनाव का रिजल्ट आप सभी के सामने है, लेकिन इसमें दो खेमे हैं। एक का मानना है कि एनडीए की सरकार आराम से बन रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। दूसरी तरफ कुछ लोगों का मानना है कि इंडिया अपने सरकार जो है वो बनाने जा रही है और अंदर खाने जो है वो तमाम नेताओं के बीच जो है वो सेटिंग बैठाई जा रही है और उनकी मीटिंग भी होने वाली है। हमारे साथ पॉलिटिकल एनालिस्ट है अंगेश जी हैं, इनसे बातचीत करेंगे। बिहार से आते हैं, Nitish Kumar के राजनीति को अच्छे से समझते हैं और दिल्ली की राजनीति को भी अच्छे से समझते हैं, लुटियन जोन को। तो बताइए ज़रा कि एनडीए की सरकार आराम से बन रही है, कोई दिक्कत वाली बात है लगता है, या फिर इंडिया कुछ कर रहा है खेल?
देखिए, मोदी जी के विरोध में जिस दिन इंडिया नाम का एक ब्लॉक बना उसी दिन तय हो गया था कि इंडिया की सरकार बनने वाली है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और आज जब परिणाम आ चुका है तो मैं आपको 99% दावे के साथ कह सकता हूं कि इंडिया की सरकार बन रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब कहेंगे कि नहीं, मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं, चूंकि मैं हिंदी साहित्य का छात्र रहा हूं और चूंकि आप लोगों ने पढ़ा होगा गोदान, प्रेमचंद्र का गोदान, उसका जो मुख्य कैरेक्टर है वो होरी है।
कोई सोर्स है या? हाँ। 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 हाँ।
होरी का एक कोटेशन बहुत ही प्रासंगिक यहाँ पे हो गया है कि जब गर्दन जूते के नीचे गर्दन पड़ी हो तो जूते को सहलाने में ही अच्छा है।
हाँ। हम्म। अच्छा।
आज जिसके गर्दन पे जूता पड़ा हुआ था, आज वो मामला पलट गया है। जिसने गर्दन पे जूता रखा हुआ था उसके गर्दन पे अब तलवार लटक गई है।
हाँ। अच्छा, तो Nitish Kumar को लेकर बहुत सारी बातें हैं, पोस्टर लगातार सोशल मीडिया वायरल है, नीतीश सबके हैं, कहीं दिखाया जा रहा है कि Nitish Kumar का Nitish Kumar जो है फोन नहीं उठा रहे मोदी जी की। तो अंदर की बातें क्या है, चूंकि आप तो लुटियन जोन के तमाम उन हिस्सों में बैठते हैं, उन लोगों के साथ बैठते हैं।
देखिए, जब पिछले बार Nitish Kumar बिना बोले हुए, बिना कुछ बताए हुए, बिना किसी खटपट के इंडिया बनने के बाद में उधर चले गए, इंडिया का, का सूत्रधार अगर किसी को माना जाता है तो Nitish Kumar को माना जाता है।
हाँ। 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 हाँ।
Nitish Kumar ही वो शख्स हैं जो पूरे देश में हर एक राजनीतिक दल के प्रमुख नेताओं के साथ जा जा करके, घर घर पे जा करके मिल करके उन्होंने मोदी के विरोध में इंडिया ब्लॉक को बनाने में अपनी भूमिका निभाई।
हाँ। हम्म। ठीक है।
और फिर किसी मामले में फंसा करके गृह मंत्रालय अमित शाह के दबाव में नीतीश nitish kumar को तोड़ के फिर उधर से लाया गया और एक साइकोलॉजिकल दबाव बनाने का प्रयास किया गया कि देखो जो आदमी इंडिया का सूत्रधार रहा है हमने उसको तोड़ लिया और हमारे लिए कोई चैलेंज नहीं है। और nitish kumar को तोड़ने के बाद ही ये लोग 400 पार 400 पार 400 पार का नारा लगाना शुरू कर दिया कि हमारे लिए कोई चैलेंज नहीं है।
तो nitish kumar अब एनडीए के मीटिंग में जा रहे हैं।
वो तो वो टेम्परेचर नापने के लिए जा रहे हैं, वो देख रहे हैं कि तावा पे रोटी किधर ज़्यादा अच्छा से सिकाएगा।
अच्छा। अच्छा।
वो पलटा पलटी वाला जो खेल है वो अपना चेक कर रहे हैं। फिर उसके बाद देखिए खेला तो बहुत बाकी है।
अच्छा, इंडिया गठबंधन की तरफ से क्या ऑफर है nitish kumar के लिए?
देखिए मैं ऑफर से पहले बात आपको मैं बताना चाहूँ कि, कि दो हज़ार दो मेजर प्लेयर हैं, एक चंद्रबाबू नायडू और एक nitish kumar. 2019 में हेलीकॉप्टर लेकर के चंद्रबाबू नायडू ने जो काम करना शुरू किया था, अमित शाह और मोदी के तानाशाही से देश को मुक्त कराने के लिए एक थर्ड फ्रंट बने। तो क्या हुआ कि ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स के माध्यम से चंद्रबाबू नायडू को शिकंजे में कसा गया और जेल में डाला गया चंद्रबाबू नायडू को। तो क्या आपको ऐसा लगता है कि चंद्रबाबू नायडू अपने जेल में डाले जाने का बदला लेने का जब उनको सब एकदम अच्छा मौका मिल गया है तो क्या वो भूल गए, भूल जाएंगे? जिस आदमी ने अपने सत्ता के लिए अपने परिवार में विद्रोह पैदा कर लिया था, वो क्या नीतीश, अमित शाह से विद्रोह नहीं करेंगे, जो नरेंद्र मोदी से विद्रोह नहीं करेंगे?
लेकिन अभी तक को तो बात यही चल रही है कि आराम से एनडीए की सरकार बन रही है, मोदी जी फिर से तीसरी बार प्रधानमंत्री बन रहे हैं।
ये कौन बोल रहा है? ये कौन बोल रहा है?
तमाम चैनल चला रहा है, तमाम जगहों पर।
तमाम तमाम वही चैनल चला रहे थे जो कल तक उनके गोदी में खेल रहे थे। अब थोड़ा सा खुद गोदी में कभी उछल करके, कभी उधर उछल करके, जिनको ज़्यादा टीआरपी लेने का शौक है, लेकिन जो मीडिया में चला रहे हैं उनको ही पता है कि मोदी सरकार अपना बोरिया बिस्तर बांध करके गुजरात जाने के लिए तैयार बैठी पड़ी है।
क्यों लग रहा है आपको, क्या वजह है?
स्पष्ट है, देखिए आत्मा और आत्मसम्मान एक बड़ी चीज होती है और जब किसी को मौका मिलता है वो छोड़ता नहीं है मौका।
हम्म, हम्म,
nitish kumar और चंद्रबाबू नायडू दोनों अपने बे-, बेइज्जती का बदला लेने के लिए यहाँ पे खड़े हैं और आपको बस आज से लेकर कल तक में ये पूरे देश को पता चल जाएगा किस तरीके से है। तीसरी बात मैं बताना चाह रहा हूँ कि जेपी नड्डा जो राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के हैं, उन्होंने कहा मुझे आरएसएस का कोई सहयोग नहीं चाहिए, मुझे कोई जरूरत नहीं आरएसएस का। अब वो आरएसएस का माल दिखा रहा है।
क्या कमाल है।
रात में मुझे, मेरे, मेरे पास में खबर है, पूरे रात तक अमित शाह और मोदी सोए नहीं हैं।
हाँ, मीटिंग चल रही थी देर रात तक, राजनाथ सिंह मौजूद है, जेपी न, जेपी नड्डा, राजनाथ सिंह, अमित शाह, मोदी जी।
सोए नहीं, नींद नहीं आ रही है। मीटिंग, मीटिंग चलनी, मीटिंग चलनी अलग बात होती है, नींद आनी बंद हो गई है उनको, नींद नहीं आ रही है। अब दवा भी, नींद की दवा का, का जो दवा होता है, गोली खा करके भी नींद नहीं आ रही है।
झपकी भी तो लेते, वो झपकी नहीं आ रही उनको। उनको पता है कि क्या वो जो काम उन्होंने दूसरे प्रदेश के मुख्यमंत्रियों के साथ में किया, दिल्ली के मुख्यमंत्री को उन्होंने जेल में डाला, झारखंड के मुख्यमंत्री को जेल में डाला, सारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और अध्यक्ष को, शिवसेना को उन्होंने तोड़ा, एनसीपी को उन्होंने तोड़ा, तो क्या लग रहा है कि ये काम कुछ नहीं करेंगे, ये हाथ पर हाथ धर के बैठे रहेंगे?
ठीक है, इंडिया गठबंधन तर, की तरफ से जो है वो nitish kumar के लिए क्या ऑफर है, ये मेरा सवाल।
कुछ भी ऑफर है, जो भी जो जो चाहेंगे nitish kumar, जो चाहेंगे वो ऑफर है,
हाँ हाँ हाँ, प्रधानमंत्री
एकदम संभव है,
इंडिया गठबंधन बनाने के लिए तैयार है।
एकदम संभव है। प्रधानमंत्री ले लें,
नायडू जी के लोग लेकर तो बोल दिया है कि भाई विशेष राज्य का दर्जा दे देंगे।
नायडू जी नायडू जी विशेष राज्य का दर्जा है, ऑलरेडी वो सीएम बन चुके हैं, सीएम उनको पूर्ण बहुमत आ चुकी है आंध्र प्रदेश में, तो वो सीएम भी रहेंगे, बाकी बड़े बड़े पोर्टफोलियो भी वो ले लें।
हाँ, हम्म, Rahul gandhi प्रधानमंत्री के लिए कोई दिक्कत नहीं है।
Rahul gandhi ना तो Rahul gandhi उतने लालची आदमी है, तो उनका देश उनका जो परिवार रहा है हमेशा बलिदान करते रहा है, और हम चाहे किसी भी पॉलिटिकल धारा से जुड़े हों, कहीं भी कुछ रहें, लेकिन कम से कम उनके कंट्रीब्यूशन को, उनके पारिवारिक कंट्रीब्यूशन को भुलाया नहीं जा सकता।
हाँ, अच्छा, तो मानते हैं कि Rahul gandhi कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार हो जाएंगे उनको?
कॉम्प्रोमाइज नहीं, त्याग, बलिदान, त्याग है वो सब।
अच्छा, त्याग। अच्छा, nitish kumar क्यों जाए जब उनको पता है कि भाई एनडीए में रह के मेरी वो सारी बातें पूरी हो सकती है। मान लीजिए कि उनको विशेष राज्य का दर्जा मांगेंगे वो भी दे दिया जाएगा, आ, दूसरी तरफ जो है अगर राष्ट्रपति मांगेंगे तो वो भी आगे जो है वो बना दिया जाएगा।
नहीं, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे आप, यहाँ पे, यहाँ पे आप ज्योतिष जी गलत हैं, यहाँ पे आप गलत हैं, क्योंकि nitish kumar को पता है कि, कि इसी मोदी शाह की जोड़ी ने उसके पार्टी को कमजोर किया।
हम्म,
वो जो चिराग मॉडल जो आया था, इससे वो बहुत दुखी रहे हैं, इसी कारण से वो हमेशा अदला बदली भी करते रहे हैं। तो वो कहानी है। और उनको ये भी पता है, एक आ, मतलब कहावत है, एक लोकोक्ति है कि चोर चोरी से जाएगा तो फेरी से नहीं जाएगा। ये अमित शाह और मोदी का ये का ये फितरत है, ये व्यवहार रहा है कि जो उनके साथ में जाता है उसको बर्बाद करके दे छोड़ते हैं।
ठीक है, एक खबर ये भी सामने आ रही है कि उत्तर प्रदेश से योगी आदित्यनाथ ने चुनाव को हरवाने में अहम भूमिका दी है अंदर खाने। क्या लग रहा है ये, मतलब इस बात में सच्चाई है?
नहीं, अब देखिए, जब arvind kejriwal जी जेल से छूट के आए थे तो उन्होंने बयान दिया था ये, और ये अंदर के खानों में बहुत पहले से चर्चा रही है।
हाँ,
तो अब उसके बाद में कई ऑथेंटिक सोर्स ने बताया कि, कि इस, ये इस बात में सत्यता है। और अब तो जब चुनाव परिणाम आ गए हैं तो सोशल मीडिया पे लगातार वो वीडियो घूम रहा है कि योगी के समर्थक अमित शाह को लगातार गाली देते हुए और चोर चोर डकैत भ्रष्टाचारी और ठेकेदारी पे कैसे कैसे ये करके अपने बेटे को बीसीसीआई का चेयरमैन बनाना, बनारस का में जा ये गुजरात के लोगों को ला करके वहाँ पे ठेकेदारी होटल खुलवाना, सारे आ, सिस्टम पे लागू करवा देना, ये सारी वीडियो चल रही है, तो अब खुल के आ रहा है।
जो ये वीडियो चल रही है। हम्म, तो मानते हैं योगी आदित्यनाथ ने कुछ खेल किया है?
देखिए, उन्होंने खेल किया, उन्होंने तो ओपन होकर बोला नहीं है, लेकिन लगता तो है कि कुछ उन्होंने जरूर किया है।
ठीक है, Nitish Kumar को लेकर सबसे बड़ी जो है वो घड़ी जो है वो बिहार की हो अब केंद्र की हो, वो Nitish Kumar पर टिक जाती है आके। Nitish Kumar दस बज के चालीस मिनट पर बिहार से निकल, निकलते हैं दिल्ली के लिए एनडीए के मीटिंग के लिए, और दूसरी तरफ तेजस्वी यादव दस बज के चालीस मिनट पर उसी फ्लाइट में पहुंचते हैं इंडिया गठबंधन में पहुंचने के लिए। दोनों में बातचीत होती है। क्या Nitish Kumar ने अपना मैसेज इंडिया गठबंधन के लिए पहुंचा दिया है?
आप इससे पहले तेईस घंटा पहले चले जाइए, ग्यारह बज के चालीस मिनट पे बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बिहार के सम्राट चौधरी मिलने के लिए गए थे, तो Nitish Kumar ने बोला कि हम अभी लंच कर रहे हैं और मिलने से मना कर दिया। तो ये शुरुआत इस किस इसकी शुरुआत तो इनकी बीजेपी से दूरियों की शुरुआत कल से ही हो गई थी, और उससे पहले से बहुत सारे घटनाक्रम आ रहे थे कि दोनों मोदी के साथ में मंच पे प्रचार करने के लिए नहीं जा रहे थे, और उन्होंने Nitish Kumar ने अपने वोट को बीजेपी की तरफ शिफ्ट नहीं करवाया। यही कारण रहा है कि बीजे
क्योंकि उनको जरूरत नहीं थी कि भाई बिहार में सरकार तो बन रही नहीं तो केंद्र में बन रही थी।
हाँ बीजे बीजेपी बीजेपी की मजबूरी थी Nitish Kumar को जितवाना, लेकिन नीतीश की मजबूरी नहीं थी कि बीजेपी को जितवाना।
हाँ।
और वो था, और एक जो वीडियो उस समय वायरल हुआ था, आपने देखा होगा कि मोदी इतना ऊपर एकदम अपने आप को चढ़ाए हुए, नीचे से वो, वो बेंच वेंच लगवा करके, स्टूल लगवा करके अपने आप को हाइट में रखे हुए थे, और Nitish Kumar को ज़बरदस्ती पकड़ के जीप पे उन्होंने चढ़ा लिया था। Nitish Kumar बेमन से खड़े थे, और वो वो जो झुंझुना उन्होंने दिया, चाइना झुंझुना जो था, उसमें वो कमल वमल वाला जो जो लगा हुआ था, हाँ, तो वो कमल को बार बार उल्टा कर रहे थे, ऐसे दिखाने के सिवाय बार बार वो उल्टा कर रहे थे।
लोगो लगा हुआ था Nitish Kumar.
तो उस वहीं से Nitish Kumar मोदी के बगल में खड़ा होकर के अपने वोटरों को मैसेज दे रहा था कि कैसे कमल को उल्टा करना है।
अच्छा अच्छा, ये बताइए कि अभी आ, क्या लगता है शाम तक आते आते या कल दिन तक क्या तस्वीरें साफ हो सकती है कि देश की राजनीति बदल सकती है कुछ?
अभी देखिए वो चार बजे एनडीए की बैठक है, छः बजे इंडिया की बैठक है, दोनों अपने प्रयास में लगे हुए हैं, और इसका प्रयास के पीछे बहुत बड़ी बड़ी लॉबी लगी हुई है, क्योंकि ऐसे लोगों को देखिए अंबानी अडानी, कल आप एक बात पे और गौर किया होगा, जिस जैसे ही एग्जिट पोल गलत साबित होना शुरू हुआ, जो कि ऑलरेडी से जो न्यूट्रल लोग हैं, जनता का, का जो रुझान समझ में आ रहा था पहले से कि एग्जिट पोल सही साबित नहीं होगा, तो सेंसेक्स में कितना डाउनफॉल है, साढ़े छः हज़ार का डाउनफॉल नीचे वो हुआ है, और खास करके अडानी का, अडानी का इतना ज़्यादा नीचे शेयर गया है, तो लोग डायरेक्ट लिंक कर रहे हैं कि, कि अडानी और मोदी एक ही हैं, और अडानी, अंबानी और मोदी से जो लोग, जो सारे पूरे देश के व्यवसायी, कॉर्पोरेट सारे परेशान थे, उनके लिए अच्छा फील हो रहा है और वो सारे लोग अपने काम में लग गए हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। एक खबर ये भी चल रही है कि नितिन गडकरी को आरएसएस की तरफ से जो है प्रोजेक्ट किया जा सकता है, इसीलिए कल रात की जो मीटिंग चल रही, कल रात में 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे रात तक चली थी, जिसमें जेपी नड्डा, अमित शाह, pm modi, राजनाथ सिंह, ये चार लोग थे, लेकिन वहाँ नितिन गडकरी नहीं थे, जबकि बड़े चेहरे हैं, वहाँ होना चाहिए, लेकिन नहीं थे। यही कारण एक बताया जा रहा है कि
संसदीय संसदीय बोर्ड से नितिन नितिन गडकरी को बाहर किया गया और इस बार तो ऐसा भी हुआ कि उनका टिकट बहुत अंत में घोषणा किया गया, जब उनको लगा कि निर्दलीय भी चुनाव लड़ जाएंगे नितिन गडकरी तो वो जीत जाएंगे, तो उनको टिकट दिया गया। नहीं तो ये जो गुजराती चौकरी है ये तो चाहते ही नहीं है कि। और ये भी बात मैं बता दूं कि जेपी नड्डा नितिन गडकरी के द्वारा भारत के बीजेपी के राजनीति में लाए गए हैं। जेपी नड्डा सारा बात लीक कर रहे हैं, आपको ये खबर मैं अंदर की दे रहा हूं।
अच्छा,
नितिन गडकरी को एक एक चीज का इंफॉर्मेशन जेपी नड्डा दे रहे हैं।
तो ये भी हो सकता है कि अगर इंडिया गठबंधन की बनने की बारी आई तो नितिन गडकरी बन जाए।
ये तो अभी बातचीत करने पर बात पता चलेगा। मैं आपको ये बता रहा हूं कि नितिन गडकरी को मोदी और अमित शाह के एक एक चाल की सूचना जेपी नड्डा दे रहे हैं। आप एकदम हेडलाइन पर चलाइएगा इस बात को।
तो अगर बात चार बजे नहीं बनती है एनडीए की मीटिंग में तो nitish kumar छह बजे मीटिंग में बैठ सकते हैं
आप ये भी देखिए, आप अपना कैमरा लेकर पहुंच जाइएगा वहां पे। <laughs> ये संभव है,
कि छह, चार बजे वहां की मीटिंग बैठे, बात ना बनने पे छह बजे के इंडिया गठबंधन के बैठक में
एकदम एकदम संभव है, एकदम ये होता रहा है भारत की राजनीति में कि पांच मिनट के अंदर में कोई दूसरे पार्टी दूसरे पार्टी में घुस के जा रहा है, दूसरे गठबंधन से पांच मिनट नहीं लगता है, उस कमरे से निकल के, उस बंगले से निकल के अगले बंगले में जाने में पांच मिनट देर नहीं लगता है।
अपना मैसेज पहुंचा दिया nitish kumar ने तेजस्वी के जरिए।
तेजस्वी तेजस तेजस तेजस्वी ने बोला ही था कि चार जून के बाद में वो खेला होगा और खेला हो रहा है।
Mamta benarjee ने अभी भी कह रही है Mamta benarjee कि मैं बाहर से समर्थन दूंगी, क्या वजह लगती है?
नहीं, वो एक दबाव बनाने का टैक्टिक्स है और कुछ नहीं है। Mamta benarjee INDIA Alliance में है और रहेंगी, INDIA Alliance में है, Mamta benarjee रहेंगी।
हम्म।
वो एक दबाव बनाने का तरीका होता है, उनका थोड़ा स्वभाव रहा है ऐसा।
akhilesh yadav के परफॉर्मेंस को देख कर आपको क्या लगता है कि akhilesh yadav को मतलब गृह मंत्रालय मिलेगा, रक्षा मंत्रालय मिलेगा?
अब ये मंत्रालय मंत्रालय मिलना तो वो फिर जब INDIA Alliance के लोग बैठेंगे तो तय करेंगे, लेकिन लेकिन मैं बता रहा हूँ akhilesh yadav ने जो परफॉर्मेंस दिया है, सराहनीय काम किया है।
मतलब
भारत के लोकतंत्र को बचाने में, संविधान को बचाने में, जिस बात से हमारे जैसे न्यूट्रल लोग, हमारे जैसे संविधान को मानने वाले लोग जिस बात से चिंतित थे, डरे हुए थे, इस बात के लिए akhilesh yadav को धन्यवाद देना पड़ेगा। उन्होंने शानदार काम किया है। चूंकि एक संकेत और भी है, ये हमेशा बोला जाता है कि दिल्ली का रास्ता हमेशा यूपी के हो, होके जाता है और यूपी akhilesh yadav ने जीत लिया है, तो रास्ता खुला हुआ है, रास्ता खुला हुआ और जीत के जो जीत के आया है, ये बहुत बड़ा मैसेज है कि, कि यूपी जिसने जीता सरकार उसी की बनेगी।
ठीक है, बहुत अभी दूरी पर है, तीस सैंतीस अड़तीस सीटों की जरूरत है लगभग सरकार बनाने में, लगभग चालीस के आसपास। तो लगता है कि ये दूरी जो है वो बांट पाएंगे और कितने परसेंट आपको लगता है कि सरकार बन जाएगी इंडिया गठबंधन?
आप प्री पोल अलायंस की बात कर रहे हैं, वही मैं बता रहा हूँ कि प्री पोल अलायंस तो मजबूरी में बनाया गया था। आप कहेंगे चिराग चिराग पासवान की बात करेंगे तो चिराग पासवान को भी की पार्टी को भी तोड़ा गया था, उसके पिता उसको उसके चाचा को उसका पार्टी दे दिया गया, इसको फिर अलग से पार्टी बनानी पड़ी चिराग पासवान को। तो क्या चिराग पासवान अपने मौके की तलाश में नहीं होगा? चिराग पासवान को
तो कह रहे हैं हनुमान है मोदी जी के।
वो कहने के लिए थे, चिराग पासवान को धक्के दे करके उसका घर छीन लिया गया था, सारे सामान को बाहर पटक दिया गया था। अपमान का बदला हर एक ह्यूमन बीइंग ले, लेता है, ठीक है, इसको कोई नकार नहीं सकता है।
हम्म। तो मानते हैं चंद्रबाबू नायडू, nitish kumar और चिराग पासवान अपमान का बदला लेंगे।
और वो तो छोड़ दीजिए, महाराष्ट्र में शिंदे जो सात सीट लेकर के आए हैं, अजित पवार जो एक सीट लेकर के आए हैं, वो आठ सीट भी फिर से महाराष्ट्र में खेला होने वाला है। सेकेंड लेयर का खेला आठ सीट का और होने वाला है। अभी एनडीए जो ये है ना 240, ये 240 वाला ही मामला रह जाएगा केवल।
चलिए, अंगेश जी हैं, बिहार की राजनीति को समझते हैं और इनसे हम बातचीत कर रहे थे। जिस तरीके से देखिए आप तमाम चैनलों पर nitish kumar को लेकर लेकर जो है आ, कयास लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है इंडिया गठबंधन में जो उन्होंने मैसेज फॉरवर्ड किया है, हो सकता है कि वो जा सकते हैं इंडिया गठबंधन के साथ, क्योंकि उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी जो है वो बहुत अच्छा नहीं रहा है। वो तमाम आ, तमाम जो है वो वक्त वक्त पे वो अपना पाला बदलते रहे। हालांकि अभी इंडिया गठबंधन की बात है तो nitish kumar ने इस गठबंधन की को पूरा तैयार किया था, बनाया था और उनके लिए बहुत मुश्किल नहीं होगा कि वो इंडिया गठबंधन के साथ कभी भी चले जाएं। जो भी होगा लगातार आपको दिखाएंगे, बताएंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।